Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम 10 मिनट के अंदर बनने वाला एक ऐसा स्नैक बना रहे हैं जिसे आप शाम को चाय के साथ खा सकते हैं। और अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो रास्ते के लिए भी आप ये स्नैक बना के ले जा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पतला वाला पोहा ले लिया है और इसे छन्नी में डालकर मैं डीप फ्राई कर रही हूँ। एक इससे झाड़ा वाला पोहा आता है जो हम आलू प्याज डालकर नाश्ते में बनाकर खाते हैं। और अगर आपको चिवड़ा बनाना है तो आपको पतला पोहा लेना पड़ेगा जो आपको मार्केट से बड़ी आसानी से मिल जाएगा। तो पहले वाला पोहा मैंने फ्राई करके निकाल लिया है और मैंने ये थोड़ा सा पोहा और लिया है क्योंकि एक ही बार में सारा पोहा मेरा फ्राई नहीं हुआ था तो मैंने आधा आधा दो बार में किया। अच्छे से इसका ऑयल निकाल कर हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपको इसे डीप फ्राई नहीं करना तो आप एक से दो चम्मच ऑयल डालकर भी इसे रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई करेंगे तो ये ज़्यादा क्रिस्पी होगा। अब इसके बाद मैंने सिंगदाना ले लिया है और इसे भी हम डीप फ्राई कर लेंगे। तो जब ये फ्राई हो जाएँगे तो थोड़े से डार्क कलर के हो जाएँगे और इनके छिलके के ऊपर क्रैक्स आने लगेंगे। इसका मतलब सिंगदाना अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसे भी निकाल लेंगे। अब मैंने ले लिए हैं कॉर्नफ्लेक्स। एक तो रेडीमेड कॉर्नफ्लेक्स मिलते हैं जिन्हें हम दूध में डालकर खाते हैं और एक ऐसे वाले मिलते हैं जिन्हें हम घर पर फ्राई कर सकते हैं। तो ये मैंने एक कटोरी के आसपास ले लिए हैं और इन्हें भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद ये साइज़ में डबल हो जाते हैं, फूल जाते हैं ये, और छन्नी में अच्छे से इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकाल देंगे और इसे भी हम पोहा और सिंगदाना के साथ मिक्स कर लेंगे। अब मैंने ले लिए हैं थोड़े से काजू और बादाम। काजू और बादाम कितनी क्वांटिटी में डालने हैं ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है, और इन्हें भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। अब ले ली है मैंने थोड़ी सी किशमिश। सेम तरीके से किशमिश को भी फ्राई करना है। जब ये इस तरीके से फूल जाए तो निकाल लेंगे और कुछ कड़ी पत्ते और एक से दो हरी मिर्ची डालकर इन्हें भी फ्राई कर लेना है और निकाल लेंगे। अब सारी फ्राई की हुई चीज़ों को मैंने एक थाल में डाल दिया है और अब हम इसके अंदर डालेंगे कुछ स्पाइसेस, जैसे कि आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और एक से डेढ़ चम्मच मैं डाल रही हूँ शुगर पाउडर। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आप चाहो तो इसके अंदर काला नमक भी ऐड कर सकते हो, लेकिन फिर आपको जो सादा नमक है उसकी क्वांटिटी थोड़ी कम करनी होगी ताकि नमक ज़्यादा ना हो जाए। आप इसके अंदर चने की दाल, भुने हुए चने या बारीक वाला सेव भी ऐड कर सकते हो। ये बिल्कुल आपकी चॉइस है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसे आप कई दिनों तक स्टोर कर सकते हो। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तब हम इसे जार में भर कर रख देंगे और कई दिनों तक आप चाय के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। इसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है और खाने में ये इतना टेस्टी बनता है कि अगर आपने इसे एक बार बना लिया तो आप मार्केट का चिवड़ा लाना बंद कर दोगे। तो आप भी इसे एक बार घर में बनाकर देखना, आपको बहुत पसंद आएगा और आप इसे बार-बार बनाएंगे। तो कैसी लगी आपको मेरी ये आज की रेसिपी? अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.